आगे एक Question दे रखा है, एरर डिटेक्शन का Question है, एक बार देख लेते हैं। By this time next year, देखो बाई आपका बेसिकली डेडलाइन ऑफ टाइम दिखाता है और दिस टाइम नेक्स्ट ईयर से पता चल रहा है कि आप बात फ्यूचर की कर रहे हो। इसका मतलब है फ्यूचर का परफेक्ट टेंस आना चाहिए या परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। लेकिन फ्यूचर का परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस हम सिर्फ तब लगाते हैं जब हम फॉर के साथ में कोई ड्यूरेशन दे रखा हो, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं। I will had लिख दिया है, भाई विल सेल सारे मॉडल्स होते हैं, मॉडल्स होते हैं तो इनके बाद में वर्ब की बेस फॉर्म आती है, इसीलिए आई विल हैव आपका आ जाएगा और हैव के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म है ग्रेजुएटेड, यानी कि आप आसानी से कह सकते हो कि आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। फिर अगर हम आगे देखते हैं तो फ्रॉम आपका प्रेपोजिशन है, उसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा कॉलेज। कॉलेज आपका क्योंकि नाउन है और एक ऐसा शब्द है कॉलेज, यूनिवर्सिटी, स्कूल, जब जनरल सेंस में यूज होते हैं तो इनके साथ में आर्टिकल द का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। एंड, एंड आपका कंजंक्शन है। अब देखो एंड के पहले वर्ब जो फॉर्म में लगाई है आपको बाद में भी लगानी है। अब अगर इस लॉजिक से देखें तो स्टार्टिंग तो आपका गलत हो जाता है, स्टार्टिंग तो आपका गलत हो जाता है। तो इसके हिसाब से तो स्टार्टेड आना चाहिए कि by this time next year I will have graduated from college, college से ग्रेजुएट हो चुका होऊँगा और स्टार्टेड माई फर्स्ट जॉब, और मेरी फर्स्ट जॉब शुरू कर चुका होऊँगा। तो कायदे से तो स्टार्टेड आना चाहिए, लेकिन SSC ने स्टार्टिंग दिया है। अब एक बार ये भी देख लेते हैं कि क्या अगर हम इधर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस कर दें तो क्या सेंटेंस सही हो सकता है। अगर इधर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस कर दोगे so I will have been graduating हो जाएगा from college, I will have been graduating and will have been starting, यही तो सेंस बनेगा। इधर आईएनजी है, इसका मतलब है तभी इधर आईएनजी को जस्टिफाई कर सकते हैं। अगर इधर आईएनजी हमने लगाई है और इधर भी आईएनजी है तो अब आप खुद से देखिए ये भी कौन सा है, अगर इधर वाला परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का आईएनजी है तो इधर भी परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का आईएनजी हो जाएगा। इसका सीधा सा लॉजिक ये हो जाएगा कि आपका दोनों जगह परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है और जॉब को स्टार्ट करना परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में आप लिखोगे नहीं, क्योंकि ये तो एक सिंगल टाइम एक्शन है, या तो कंप्लीट होगा या नहीं होगा। इसका मतलब है ये तो वैसे भी परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में आपका नहीं आना चाहिए। इसका सीधा सा मतलब ये है कि इस Question में यहाँ पे भी एरर आपका होना चाहिए। वैसे अगर आप इसको देखोगे तो Question है इतना आसान कि कोई भी क्या करेगा, विल के बाद में हैड देखेगा और उसको गलत मार्क कर देगा और हैव लगा देगा। लेकिन कायदे से ये Question आपका बेनिफिट टू ऑल होना चाहिए। अगर आप में से किसी का Question ये गलत हुआ है तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि विल के बाद में हैव आएगा, बिल्कुल सही बात है, आपका बी पार्ट में एरर है, एकदम करेक्ट बात है। लेकिन आपका सी पार्ट जो है वो भी एकदम गलत है और यहाँ पे स्टार्टिंग की जगह पे स्टार्टेड आपको लिखना चाहिए। यानी कि अगर आपकी शिफ्ट का ये Question है तो आप चैलेंज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्टार्टेड आपका करेक्ट आना चाहिए था, ठीक है। तो दो जगह एरर है इसमें, और my first job in the field of marketing, marketing के फील्ड में ये कर चुका हूँ, यानी कि ये भी सेंटेंस आप अगेन फिर कह रहा हूं कि चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है।